Hello friends, I am Paresh Solanki, international export import trainer and exporter. यहाँ पे वीडियो में आपको बताऊंगा step by step process how to export coconut from India. तो कोकोनट Export करना है, कोई भी प्रोडक्ट Export करना है तो सबसे पहले उसके एच एस कोड के बारे में आपको जानना पड़ेगा। तो कोकोनट का एच एस कोड है zero eight zero one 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 zero zero. और नेक्स्ट है कोई भी प्रोडक्ट Export करना है तो उसके यूज के बारे में आपको जानना पड़ेगा, उसका क्या क्या बेनिफिट है, लोग उसको क्यों यूज करेंगे। तो कोकोनट जो है उसका वाटर होता है वो पिया जाता है। अभी कोकोनट वाटर की बॉटल भी मिल रही है, तो अभी जो है इंडस्ट्री बहुत ही अच्छा बढ़ रहा है। और कोकोनट जो होता है उसके अंदर से कोपरा निकलता है, कोपरा का ऑयल भी बहुत सारी जगहों में यूज होता है। और कोकोनट का जो सिल्का होता है उसके अंदर से भी प्रोडक्ट बनता है। तो कोकोनट जो है बहुत सारे इंडस्ट्री के अंदर यूज हो रहा है। तो कोकोनट Export करने के लिए एक अच्छी प्रोडक्ट है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि कोकोनट Export करने के लिए गवर्नमेंट क्या क्या बेनिफिट देती है। तो सबसे पहला बेनिफिट है डीबीके, ड्यूटी ड्रॉबैक। तो कोकोनट Export करने पे आपको मिलेगा 0.15% जो है डीबीके मिलेगा। नेक्स्ट बेनिफिट है road tax, R O D T P. Road tax का जो बेनिफिट है वो है 2.50% और पर केजी के हिसाब से 8.5 रुपीज मिलेगा, which ever is low. या तो आपको 2.5% मिलेगा या आपको मिलेगा 8.5 रुपीज पर किलो के हिसाब से मिलेगा। नेक्स्ट बेनिफिट है interest equalisation scheme. Coconut export करने के लिए आप लोन लेते हो तो एज ए मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर आपको मिलेगा 5% इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम मिलेगा। मतलब यहाँ पे आप लोन लेते हो कोकोनट Export करने के लिए और उसका इंटरेस्ट रेट है 10%, तो यहाँ पे गवर्नमेंट जो है 5% इंटरेस्ट रेट बेयर करेंगी। आपको कोकोनट Export के लिए जो लोन मिलेगा वो मिलेगा ओनली 5% पे। नेक्स्ट बेनिफिट है TMA, transport and marketing assistant. कोई भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट आप Export करते हो तो आपको टीएमए का बेनिफिट मिलेगा। अगर आप कोकोनट का कंटेनर जो है रिफर कंटेनर यूरोपियन यूनियन के अंदर Export करते हो तो आपको यहाँ पे 31,500 रुपीज आपको जो है पर कंटेनर के हिसाब से बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट है कि कोकोनट प्रोडक्ट बहुत अच्छा है बट हम Export कहाँ करें, इंडिया से कौन सी कौन सी कंट्री के अंदर कोकोनट प्रोडक्ट को भेज सकते हैं। तो यहाँ पे आप United Arab Emirates, USA, Iran, UK, Nepal, Egypt, Kuwait, ये जो 7 कंट्रीज है यहाँ पे कोकोनट सबसे ज़्यादा Export होते हैं इंडिया से। तो आप भी जो है कंट्री के अंदर कोकोनट को Export कर सकते हो। नेक्स्ट जो है आपको कोकोनट Export करना है तो इंडिया में उसका सप्लाई आपको कहाँ से मिलेगा, तो उसका सप्लाई आपको महाराष्ट्र से मिलेगा, गोवा से मिलेगा, आंध्र प्रदेश से मिलेगा, गुजरात से मिलेगा, कर्नाटका से मिलेगा एंड वेस्ट बंगाल से मिलेगा। तो ये जो स्टेट है यहाँ से आपको कोकोनट का सप्लाई मिल जाएगा। नेक्स्ट है कोकोनट Export करना है तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। तो सबसे पहले आपको कंपनी रजिस्टर करवानी पड़ेगी, प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप, एलएलपी या प्राइवेट लिमिटेड, जो भी कंपनी आप रजिस्टर करवाना चाहते हो वो एक कंपनी आपको रजिस्टर करनी पड़ेगी। उसके बाद आईसी लेना पड़ेगा, आरसीएमसी कोकोनट बोर्ड का आपको आरसीएमसी लेना पड़ेगा एंड जीएसटी लेना पड़ेगा। और पहली बार Export करोगे तो एडी कोड रजिस्ट्रेशन आपको जो है करना पड़ेगा, जिसको हम बोलेंगे पोर्ट रजिस्ट्रेशन। यस, नेक्स्ट जो है इनवॉइस लगेगा, पैकिंग लिस्ट लगेगा, सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन लगेगा एंड फाइटो सर्टिफिकेट लगेगा एंड बायर ने मांगा तो testing report and health certificate भी लगेगा। नेक्स्ट है कोकोनट प्रोडक्ट का पैकेजिंग कैसे होगा। तो पैकेजिंग जनरली जो है कोरोगेटेड बॉक्स के अंदर होता है, बायर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है पैकेजिंग करना रहता है। सम पैकेजिंग के सैंपल जो है आप यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट है how to find buyer for coconut. तो आप कोकोनट प्रोडक्ट के लिए बायर फाइंड करना चाहते हो तो सबसे पहले एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट कर सकते हो, या फिर सबसे सस्ता जो वे है वो आप ऑनलाइन बायर को फाइंड कर सकते हो, जिसमें सोशल मीडिया हो गया, Linkedin हो गया, FaceBook हो गया, Instagram हो गया, और उसके बाद बी टू बी वेबसाइट हो गया, और गूगल से भी आप जो है कोकोनट के बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट जो है कोकोनट के बायर के लिए आप गवर्नमेंट एम्बेसी को भी मेल कर सकते हो, पेड में डेटा आता है वो भी कस्टम का डेटा आप ले सकते हो और कोकोनट प्रोडक्ट के बायर फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट ये पूरा प्रोसेस कैसे होगा, कोकोनट Export का पूरा साइकिल कैसे चलेगा। तो सबसे पहले आपको कंपनी बनाना है, आईसी, आरसीएमसी, जीएसटी लेना है, डॉक्यूमेंट बनाना है और मेन फाइंड करना है सप्लायर। सप्लायर फाइंड करने के बाद आपको सीएचए को कांटेक्ट करना पड़ेगा और आपको करना पड़ेगा आपका प्रोडक्ट का प्राइसिंग, जैसे कि एफओबी प्राइसिंग हो गया, सीआईएफ प्राइसिंग हो गया, तो ये प्राइसिंग आपको करना पड़ेगा। और प्राइसिंग करने के बाद आपको फाइंड करना है आपका बायर। यस, तो आपको बायर फाइंड करना है और उससे जो पेमेंट टर्म जो है 30% एडवांस या 50% एडवांस एंड 50% बिफोर डिलीवरी में काम करना है, या कॉपी ऑफ डॉक्यूमेंट के अंदर भी आप काम कर सकते हो, बट फिक्स में काम करना, कमीशन पे काम नहीं करना है। कोई भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट आप Export करते हो तो उसमें कमीशन पे काम नहीं करना है, उसमें फिक्स पे काम करना है। तो पेमेंट टर्म के हिसाब से बायर आपको जो है पेमेंट देगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले सप्लायर से ऑर्डर कंफर्म करना है, उससे प्रोडक्ट परचेज करना है और उसका सॉर्टिंग ग्रेडिंग करना है, अच्छी तरह से कोकोनट को पैकिंग करना है और कंटेनर के अंदर लोड कर देना है। उसका इनवॉइस एंड पैकिंग लिस्ट आपको बनाना है जो सीएचए को देना है। सीएचए जो है शिपिंग बिल फाइल करेगा और आपके कार्गो का, आपके कोकोनट का जो कंटेनर होगा उसका जो है कस्टम क्लियरेंस करेगा और आपका जो है कंटेनर Export हो जाएगा। और उसके बाद आपको मिलेगा बिल ऑफ लेडिंग। तो जो बिल ऑफ लेडिंग आपको मिलेगा उसको जो है आपको बायर को कुरियर से भेजना रहेगा। जनरली आपको जो है clean master bill of lading ही लेना है। जैसे बायर आपका पूरा पेमेंट आपको दे देता है उसके बाद आपको जो है बीएल को कुरियर से भेजना रहेगा और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे इंडिया बीआरसी जनरेट करवानी है और यहाँ पे Export का ट्रांजेक्शन आपका कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे Export Import Business क्यों अच्छा है? क्योंकि Export Import Business जो है वो रिकरिंग बिजनेस है, मतलब बायर आपको दूसरी बार ऑर्डर देगा, तीसरी बार ऑर्डर देगा, एक भी बायर आपको मिल गया ना तो आपको जो है यहाँ पे रेगुलर ऑर्डर मिलता रहेगा। जस्ट यहाँ पे आपको क्या करना है, पहली बार जब ऑर्डर आप लेने जाओगे तब थोड़ा मुश्किल ही हो सकता है, तब आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। एक बार आपको ऑर्डर मिल गया उसके बाद ये रिकरिंग ऑर्डर आते रहेंगे और आपको रेगुलर जो है सप्लायर से गुड्स लेके Export करना है। तो यहाँ पे Export Import के अंदर बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है और कोई भी पर्सन जो है Export Import Business कर सकता है। और भी आपको Export Import रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। Let's go global together. Thank you. Thank you for watching this video. Export import के Latest अपडेट के लिए हमारा Telegram Channel ज्वाइन कीजिए और मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कीजिए जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। एंड Export Import के लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे आपको जैसे नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Let's go global together. Thank you. जय हिंद।